किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूं रामलाल धाकड़, आप देख रहे हैं Smart Agriculture यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में हम गेहूं की खेती के बारे में बात करेंगे। वीडियो में हम विस्तार से गेहूं की बुआई के बारे में बात करेंगे। गेहूं की फसल में बुआई के समय पर सही खाद का प्रयोग करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, नहीं तो गेहूं में फुटाव नहीं हो पाएगा और गेहूं की पैदावार भी कम निकलेगी। तो इस वीडियो में हम गेहूं की बुआई के समय एक खाद के प्रयोग के बारे में बात करेंगे, जो खाद गेहूं की बुआई के लिए सबसे बेस्ट खाद है और उस खाद के प्रयोग से आप गेहूं की बहुत अच्छी पैदावार प्राप्त कर सकते हैं। तो उस खाद की पूरी जानकारी के लिए आप वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक जरूर देखिए। और आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके पास में जो घंटी का निशान आया है उसे भी ज़रूर दबा दीजिए, ताकि हम जैसे ही नया वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। और किसान भाइयों, अगर आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा, उस लिंक पर क्लिक करके आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं। किसान भाइयों, गेहूं को बुआई के समय पर मुख्य रूप से नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास और सल्फर की बहुत ज़्यादा आवश्यकता होती है। अगर बुआई के समय पर इन चारों में से किसी एक पोषक तत्व का प्रयोग नहीं कर पाते हैं तो उसका इफेक्ट पैदावार पर पड़ता है। इन पोषक तत्वों के लिए अधिकतर किसान या तो डीएपी का प्रयोग करते हैं या NPK बारह बत्तीस सोलह का प्रयोग करते हैं। और सल्फर के लिए कुछ किसान अलग से सल्फर युक्त खाद डालते हैं तो कुछ किसान कुछ भी नहीं डालते हैं। तो अब मैं आपको एक ऐसे खाद के बारे में बताने वाला हूं जो खाद डीएपी और NPK बारह बत्तीस सोलह से भी सस्ता मिल जाएगा और उसका रिजल्ट भी बहुत शानदार है। तो उस खाद का नाम है अमोनियम फास्फेट सल्फेट। इस खाद को बीस बीस जीरो तेरह के नाम से भी जाना जाता है। इस खाद में बीस प्रतिशत नाइट्रोजन होता है, बीस प्रतिशत फास्फोरस होता है और इसी के साथ इस खाद में तेरह प्रतिशत सल्फर होता है। किसान भाइयों, मुझे ये खाद गेहूं की बुआई के लिए सबसे बेस्ट खाद लगता है, क्योंकि इस खाद का पहला फ़ायदा तो ये है कि यह खाद डीएपी और NPK बारह बत्तीस सोलह के मुकाबले मार्केट में थोड़ा सस्ता मिल जाता है। और इस खाद का दूसरा और सबसे बड़ा फ़ायदा तो यह है कि इस खाद में तेरह प्रतिशत सल्फर होता है, जो पौधे के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण सूक्ष्म पोषक तत्व है। अगर आप भी इस खाद का प्रयोग करते हैं तो फिर आपको अलग से बिल्कुल भी सल्फर नहीं डालना पड़ेगा। अगर आप डीएपी डालोगे या NPK बारह बत्तीस सोलह डालोगे तो उसमें आपको अलग से सल्फर डालना पड़ेगा। हालांकि इस खाद में पोटाश नहीं होता है और पोटाश के लिए आपको एमओपी अलग से डालना पड़ेगा, लेकिन इस प्रकार से देखें तो अगर आप डीएपी डालते हैं तो उसमें भी आपको पोटाश अलग से डालना पड़ता है।
अगर इस खाद के प्रयोग की मात्रा के बारे में बात करें तो आप एक एकड़ में 50 किलोग्राम बीस बीस जीरो तेरह खाद डालिए और इसके साथ आप एक एकड़ में 20 किलोग्राम एमओपी मतलब पोटाश डालिए। इस प्रकार से आप गेहूं की बुआई कर दीजिए। फिर आप बुआई के बाद देखना कि इसका रिजल्ट कितना अच्छा मिलता है। इसके अलावा जब आप गेहूं की बुआई करते हैं तब आप थायरम से गेहूं का बीज उपचार जरूर करें। तो किसान भाइयों, यह थी गेहूं की बुआई की जानकारी। क्या आपको आगे भी गेहूं की खेती से जुड़े वीडियो की ज़रूरत है? कमेंट करके अवश्य बताइए। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। चले मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।